प्यारे दर्शकों, ये जो सामने आज आप पत्ती देख रहे हैं, आप गूगल पे भी सर्च करिएगा, इसे बोलते हैं पांडवारा। पांडवारा एक बहुत ही चमत्कारी, घातक और चमत्कारी के साथ घातक के साथ ये बहुत ही दुर्लभ पौधे की पत्ती है। आते आते ये सूख गई, हरी मिली नहीं पाती है। हरे पत्ते पर दो बूंद आप तेल लगा देंगे तो तुरंत जलना चालू हो जाती है, जैसे मोमबत्ती जलती है। आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, नेट पर सर्च कर सकते हैं। पांडवारा दो प्रकार की होती, एक सफ़ेद एक काली। सफ़ेद सूखने पर काले रंग की पत्तियां हो जाती हैं और काली सूखने पर इस तरीके से पीली हो जाती हैं। इसकी पत्तियों के अंदर एक प्लास्टिक जैसी कड़कड़ाहट होती है। आपको एक राज की बात बता रहा हूं। पांडवारा जो काले रंग की होती है, पांडवारा काले रंग की आपको दो पत्ती कहीं से मिल जाए, सिर्फ दो पत्ती लेना है। किसी के ऊपर बरसों से भूत प्रेत जिन्न का साया हो, पकड़ा हो, बड़े बड़े दरबार, बड़े बड़े बाबाओं के पास जाके आप थक गए हों, तो सिर्फ इसकी दो पत्ती लाना है और मरीज को शिव के मंदिर में ले जाना है। ध्यान रखना, ये अमावस को ही होगा, सिर्फ महीने में एक बार अमावस को रोगी के सर पर से शिवलिंग के पास बिठाकर रोगी के सर पर से पांच बार घुमाकर ओम नमः शिवाय भस्म रूपी स्वाहा भूत प्रेत दमनाए, इस मंत्र को बोलते हुए पांच बार उतारकर शिवलिंग के ऊपर इस पत्ती को रख दें। दो मिनट बाद शिवलिंग से उतारकर वहीं पर कपूर रखकर जला दें। ध्यान है, डरना नहीं है। ये जब आप जलाएंगे, अमावस्या रात को करना है, जब आप ये जलाएंगे तो इसमें से जैसे बच्चे की चीखने की आवाज़ या जैसे कोई जानवर या चिड़िया का बच्चा नहीं चींची बोलता है उस तरीके से, या एक बार आह ऐसे आवाज़ आएगी, किसी प्रकार की रुदन यानी पीड़ादायक आवाज़ आएगी तो डरना नहीं, क्योंकि वह वही प्रेत, वही चुड़ैल, वही डंकनी संकनी ब्रह्म राक्षस होगा जो जातक के ऊपर होगा, वो तुरंत जल जाएगा।
ये काम बड़ी सावधानी से करना है। जलाते समय आपको किसी से बात नहीं करना है, किसी का हाथ नहीं पकड़ना, यानी आपकी बॉडी को कोई टच ना होना चाहिए। यानी होता नहीं कभी कभी हम किसी को साथ लेके गए और वो बगल खड़ा है, किसी बहाने अपनी बॉडी टच कर लिया, तो बॉडी किसी की नहीं टच होना चाहिए पूरी प्रतिक्रिया में। रोगी की ना, रोगी का जो करने वाला रहता है, जैसे मेरा पास रोगी है, उसका नाम महेश है, महेश को लेके गए शिव मंदिर पे, मैं उतारा कर उतारा करके जलाया, सब कुछ किया। इस पीरियड मुझे ध्यान रहना चाहिए कि महेश हमको ना छुपाए और हम महेश को ना छुपाएं, यानी रोगी को हम ना छुपाएं और रोगी मुझे ना छुपाए। आप ये करेंगे, करके घर पे आएंगे तो रोगी को घर पे सबसे पहले एंट्री ऐसे नहीं करना चाहिए। उसका हाथ पांव बाहर धुला दें और उसके ऊपर थोड़ा सा नमक फेंक दें, पीसा हुआ नमक। उसके बाद वो घर पे आए, उसको नहलाइए। नहलाने के बाद वो कपड़ा लत्ता जो पहनना है वो पहने और सुबह एक पाव खिचड़ी बनाकर गाय को खिला देना है। ये बहुत ही आसान, बहुत ही चमत्कारी और प्रयोग किया हुआ ये नुस्खा है। इसको बड़े-बड़े आप देखेंगे नाथ संप्रदाय के अघोरी लोग या हिमालय में जो लोग बैठे हैं वो लोग, आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि दो पत्ती से उतार कर जला देते, वो यही पत्ती है। इसे बोलते हैं पांडवारा। आपको किसी प्रकार की समस्या हो, कोई जानकारी चाहिए तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है 8726153903। इस पर इस पौधे की पत्ती के बारे में जानकारी ले सकते हैं। किसी प्रकार की अन्य जानकारी आपको चाहिए तो nine double one eight zero three six four zero nine और दूसरा है 7497982880। इन दोनों नंबर पर आप सुबह 9 बजे से शाम को 5 बजे के बीच कॉल कर सकते हैं। ये दोनों नंबर हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उपलब्ध रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।